Hello friends, welcome back to foods media. मैं हूँ आपके साथ कोमल। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ में थोड़ी सी अलग से, थोड़ी सी हट की रेसिपी लेके आई हूँ। सो फ्रेंड्स, इसका नाम है caremal kheer. आजकल ये बहुत ट्रेंडिंग में था, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ भी ये रेसिपी शेयर की जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे अपनी इलेक्ट्रॉनिक कढ़ाई को चढ़ा दिया है। उसमें डाला है एक चम्मच देसी घी और इलायची से दिया है तड़का। और जो चावल है मैंने उसको दो घंटे भिगो के रखा था, फिर उसको अच्छे से दबा दबा के जैसे कि चावल टूट जाए, बस इस तरह से मैंने उसको वॉश किया कि चावल एक से दो तीन टुकड़े में हो जाए। तो बस अब इसे कढ़ाई में डाल के हमें फ्राई करना है, लगभग अच्छी सी स्मेल इसमें आ जाए तब तक। तो देखिए चावल का कलर और इसका जो नरमी थी इसकी हट गई है। तो मैंने इसमें डाल दिया है दूध। दूध पूरा फुल फैट वाला चाहिए, भले बढ़िया से मलाईदार। तो जैसे कि जैसे मलाईदार दूध डालेंगे तो उतना ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अगर आपके पास मलाई भी रखी हो तो आप मलाई का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसमें मैंने डाल दिया है केसर के धागे, दस बारह केसर के धागे डाले हैं ताकि इसका बढ़िया से एक शाही सा इसमें स्मेल आ जाए और इसका टेक्सचर भी थोड़ा सा केसर की वजह से कलर में आ जाएगा। तो बस इस तरह से करते हुए हमें इसे पकाने के लिए रख देना है। लगभग पंद्रह से बीस मिनट के बाद मैंने देखा कि चावल थोड़े थोड़े कुक हो गए, क्योंकि हम लोगों ने चावल को भूना भी था तो इसलिए आधे तो उसमें कुक हो गए और आधे जो है दूध के साथ में। फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है दूध का पाउडर, क्योंकि मेरे पास मलाई नहीं थी तो इसलिए मैंने ये यहाँ जो दूध के पाउडर, ये जो एवरीडे मिल्क पाउडर आता है, मैंने उसे ही डाला है एक पैकेट। अगर आपके पास मलाई हो तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि उस मलाई का टेस्ट और भी बढ़िया हो जाता है, बढ़िया सा क्रीमी सा टेस्ट हो जाता है। तो बस खीर जब तक पक रही है तो क्यों ना हम लोग इसकी इसकी कैरमल को तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ कटोरी चीनी ली है, उसको बिना पानी के साथ बस ऐसे ही गैस पे धीमी धीमी फ्लेम पे रखेंगे कि जब तक वो बढ़िया सा कैरमल ना हो, खुद ही जो चीनी है अपना पानी ना छोड़ दे। तो बस हम इसे चलाएँगे नहीं, लास्ट में थोड़ा सा मैं चला रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा मैंने देखा कि नीचे नीचे चीनी बैठ गई थी। अभी भी इसमें चीनी के थोड़े से चंक्स हैं, तो लगभग तीस से चालीस सेकेंड तक हम इसे और कुक करेंगे, लेकिन फ्लेम एकदम धीमी रखिएगा। तो लास्ट में मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच बटर डाला है इसके टेस्ट को बैलेंस करने के लिए। और फिर देखिए फ्रेंड्स, जब खीर अच्छे से चावल खीर पक जाए तभी हमें कैरमल को डालना है। जब भी आप कैरमल डालिएगा तो थोड़ा सा दूरी से डालिएगा, क्योंकि जो है थोड़ा सा उसमें वो जंप करता है, इसीलिए थोड़ा सा दूरी बनाए रखिएगा। तो बस अच्छे से मिक्स कर देंगे और लगभग 10 से 15 मिनट तक हम इसे और पकाएँगे, जैसे जो caremal है बढ़िया सा खीर में उसका बढ़िया सा टेस्ट आ जाए। तो 10 से 15 मिनट तक हम इसे कुक करेंगे। कहते हैं ना, खीर जितना ज़्यादा कुक हो वो उतना ही बढ़िया टेस्ट देता है। तो बस इसी तरह से मैंने, हाँ हाँ उसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स भी डाले हैं। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। तो बस मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया। लगभग 15 से 20 मिनट के बाद जब थोड़ा सा ये ठंडा हो गया तब मैं इसे सर्व कर रही हूँ एक अलग अंदाज में। तो मैं यहाँ इसे सर्व कर रही हूँ कुल्हड़ में, क्योंकि मेरे यहाँ सबको कुल्हड़ वाली खीर बहुत ही अच्छी लगती है। तो कटोरी में तो सभी सर्व करते हैं, तो क्यों ना आप एक बार कुल्हड़ में सर्व करके ज़रूर देखिएगा। वैसे ही मैंने एक कुल्हड़ वाली kheer की रेसिपी अपने चैनल पे पोस्ट की है। अगर आप चाहते हैं वो रेसिपी देखना तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। कुल्हड़ में खीर खाने का फ्रेंड्स उसका मज़ा ही कुछ और है, तो एक बार आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा कि कुल्हड़ वाली खीर को। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी ये caremal kheer की रेसिपी, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगी हो या फिर मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियोस को शेयर करिएगा। और हाँ, कमेंट करके मत बताना भूलिएगा कि आपको ये खीर कैसी लगी। अगली बार फिर मिलती हूँ किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।